तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि अपनी Facebook ID का password कैसे change करें तो भाई कई बार क्या होता है कि यार हमें किसी reason के चलते हैं अपनी Facebook ID का password change करना पड़ जाता है बट हमें अपनी Facebook ID का password change करना नहीं आता है तो भाई इस वीडियो को शुरू से लेकर लाज तक देखते रहें अगर आप भी सीखना चाहते हो और दोस्तो अपनी Facebook ID का password change करना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से लेकर लाज तक देखते रहें तो दोस्तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि भी आपको अपने phone में Facebook app को open कर लेना है जिसे कि दोस्तो मैंने यहाँ पर Facebook app को open कर लिया है उसके बाद भी आपको ने यहाँ पर right side में उपर भी आपको three lines देखने को मिल जाएंगी तो दोस्तो आपको simply in three lines के ऊपर क्लिक करना है उसके बाद भी आपको यहाँ से हलके से नीचे आना है और दोस्तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है अब भाई यहाँ पर आपको तीन box देखने को मिल जाएंगे यहां पर कि दोस्तों यह जो पहले वाला box है यहां पर आपको अपनी Facebook का password डालना है जो कि दोस्तों अभी की date में आपका password है और दोस्तों यह जो नीचे वाले दो box है न यहां पर आपको अपना new password set करना है जैसे कि दोस्तों मैं यहां पर जो पहले वाला box है यहां पर दोस्त अपने सेट कर लिया है जो पहले वाला बॉक्स है यहां पर मैंने अपनी आईडी का जो मैंने अभी की डेट में पासवर्ड रखा था भाई वो मैंने डाल दिया है और दूसरे वाले बॉक्स में दूसरे वाले बॉक्स में दूसरे वाले बॉक्स में मैंने सेम डाला है दूस तो इस तरह से आप अपनी Facebook ID का password भाई बहुत असानी से change कर सकते हो जैसे कि यहां पर मेरी ID का भी change हो चुका है और दोस्तो यहां पर भी आपको stay locked in के उपर click करना है और दोस्तो एक बार continue कर देना है तो भाई इसके बाद आपकी Facebook ID का password भाई change हो जाएगा ठीक है तो दोस्तो यही था इस वीडियो में अगर तुमारी इस वीडियो से थोड़ इसी भी help हुए तो वीडियो को एक like कर देना अपने सभी दोस्तों में इस वीडियो को share कर देना और चैनल को subscribe कर देना तो वीडियो को करते हैं समापा टाडा बाई टैक्या